नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम प्रैक्टिकल्स के बारे में बात करेंगे कि PRACTICAL कब से शुरू होंगे, PRACTICAL कब होंगे, कहाँ होंगे और कब आप किस तरीके से आप प्रैक्टिकल्स का पता लगा सकते हैं और PRACTICAL अगर नहीं दे पाए इस बार तो आगे कब दे सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले इस इंपॉर्टेंट अपडेट को देख लें। मैं लेकर आया टॉप एजुकेटर्स के टॉप बैचेज जो कि उनतीस दिसंबर 2021 से शुरू हो रहे हैं। SSC CGL and CHSL batch 2021-2022 exam के लिए उनतीस दिसंबर 2021 से शुरू हो रहा है। GK GS batch for SSC exams, SSC MTS batch 2021-2022 exams के लिए, SSC stenographer batch 2021-2022 exam के लिए, SSC CPO batch 2021-2022 exam 29 दिसंबर 2021 से शुरू हो रहा है। Unacademy का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको प्रायोरिटी दी जाएगी डाउट सॉल्विंग में और लाइव क्लासेस में रेज हैंड फीचर में आपके क्वेश्चंस को प्रायोरिटी बेसिस पर सॉल्व किया जाएगा। आज का डाउट फीचर जिसमें आप डाउट एंड सॉल्यूशन पर क्लिक करके अपना जो भी डाउट है उसको पूछ सकते हैं। डाउट की जो इमेज है उसको क्लिक कीजिए और वहां पर अपलोड कर दिए और एक्सपर्ट जो है आपके क्वेश्चन का आंसर देंगे। Test series for SSC aspirants, SSC aspirants के लिए फ्री और प्लस दोनों टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। एसएससी एस्पिरेंट जो इसका जरूर लाभ उठाएं। रेज हैंड फीचर के जरिए आप लाइव क्लासेस में अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं और उनका सॉल्यूशन पा सकते हैं। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मैराथन होने वाला है छब्बीस दिसंबर 2021 को 12 बजे, 50 मिनट में 30 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और REASONING मैराथन होने वाला है 40 मिनट का होने वाला है, 30 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे 2 जनवरी 2021 को, 2022 को 12 बजे। 1 करोड़ तक की स्कॉलरशिप दी जाती है इसमें और हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये अवेलेबल है। 100% स्कॉलरशिप मिलेगी उनको जिनकी 1 से 3 तक रैंक आएगी और इस तरीके से आपको 1 करोड़ तक की स्कॉलरशिप बांटे जाने वाली है। तो आप PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और एसएससी कॉम्बैट जरूर दीजिए। लेकर आया दिसंबर ऑफर जिसमें एसएससी का 1 साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको 4 महीने का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री मिलेगा। 24 महीने 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको 8 महीने तक का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री मिलेगा। ऑफर 28 और 29 दिसंबर के लिए वैलिड है। अगर आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं तो मेरे कोड PC2021 का इस्तेमाल करने पर आपको मिलेगा एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। All set, let's crack it. जो स्टूडेंट दिसंबर का एग्जाम दे रहे हैं जो कि 20 जनवरी 2022 से शुरू हो रहा है, तो उनके मन में सबसे पहला सवाल यही है कि उनके जो PRACTICAL एग्जाम है वो कब से होंगे और कब से शुरू होने वाले हैं। तो PRACTICAL जो होते हैं नॉर्मली यही प्रोसीजर लागू किया जाता है, अप्लाई किया जाता है कि जैसे ही जिस दिन से आपके जो एग्ज़ाम है, थ्योरी एग्ज़ाम जो है वो ख़त्म हो जाते हैं। इस बार के जो थ्योरी एग्ज़ाम है डेट शीट के हिसाब से 23 फरवरी 2022 को ख़त्म हो रहे हैं। तो जिस दिन आपके थ्योरी एग्ज़ाम के, अ, जो सब्जेक्ट्स का जो एग्ज़ाम्स होता है वो ख़त्म हो जाता है, उस दिन से आपके PRACTICAL शुरू हो जाते हैं। अब PRACTICAL का पता कहाँ से चलेगा कि आपका कब PRACTICAL है और कहाँ PRACTICAL है, किस तरीके से PRACTICAL है, ऑनलाइन PRACTICAL है या ऑफलाइन PRACTICAL है। उसके लिए जो सबसे अच्छा तरीका वो ये है आपका रीजनल सेंटर की वेबसाइट। आप रीजनल सेंटर की वेबसाइट हो, रीजनल सेंटर का अगर कोई फेसबुक पेज है, कोई ट्विटर अकाउंट है, तो इनको आप लगातार फॉलो करके रखिए। साथ ही आपका अगर स्टडी सेंटर है, स्टडी सेंटर का कोई फेसबुक पेज है तो उस पर भी आप लगातार नज़र बनाए रखें, क्योंकि आपका जो रीजनल सेंटर होता है वही आपका PRACTICAL की जो डेट्स होती हैं उनको उपलब्ध करवाता है, अवेलेबल करवाता है। वो बता देता है सात दिन पहले, दस दिन पहले, पंद्रह दिन पहले कि इस दिन से हमारे यहाँ पर PRACTICAL होने वाले हैं। साथ में गूगल मीट का लिंक भी वहाँ पर जारी कर देता है, अगर ऑनलाइन होने वाला है या ऑफलाइन होने वाला है, जिस तरीके से होने वाला है, जो भी होने वाला है प्रोसीजर पूरा आपको रीजनल सेंटर की वेबसाइट में नोटिफिकेशन के जरिए पता चल जाता है। तो सबसे पहले काम, अगर आप PRACTICAL देना चाहते हैं, अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट को डेली फॉलो करें, देखें उसमें क्या नई अपडेट आई है। अपना रीजनल सेंटर का फेसबुक पेज अगर कोई है, ट्विटर अकाउंट कोई है, अपना स्टडी सेंटर का अगर कोई आपका फेसबुक पेज है तो उसको फॉलो करें। उसके बाद ये जो PRACTICAL हो रहे हैं इस समय, उसमें कोशिश की जाती है कि जो फाइनल ईयर स्टूडेंट है उनको प्रायोरिटी दी जाए, यानी कि अगर आप फाइनल ईयर स्टूडेंट हैं तो आपके ज़्यादा चांसेस है कि आपको PRACTICAL देने का मौका दिया जाएगा। जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है, सेकंड ईयर के स्टूडेंट है, ऐसे स्टूडेंट है जिनके पास अभी अगला साल उनका फाइनल ईयर होने वाला है, यानी कि इस समय वो फाइनल ईयर में नहीं है, तो उनके लिए कोशिश की जाती है कि उनसे बाद में उनके PRACTICAL लिए जाएँ। इस समय जिनके अभी फाइनल ईयर में वो पहुँच चुके हैं और इस PRACTICAL को देने के बाद उनका सभी पूरा कंप्लीट हो जाएगा और उनकी डिग्री, उनका मार्कशीट वगैरह पूरी आ जाएगी, पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, तो कोशिश की जाती है कि पहले उनको प्रायोरिटी दी जाए। तो ये बात ध्यान में रखने वाली है। इसलिए कई बार स्टूडेंट जो होते हैं उनका नाम PRACTICAL में नहीं आ पाता, जबकि वो PRACTICAL के लिए एलिजिबल होते हैं। तो ये कारण है कि फाइनल ईयर स्टूडेंट जो हैं उनको प्रायोरिटी दी जाती है PRACTICAL कभी भी होते हैं तो उसमें, ठीक। उसके बाद अगर आप इस बार PRACTICAL नहीं दे पाए तो आपको बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि प्रैक्टिकल्स लगातार होते ही रहते हैं। अब ये जो PRACTICAL हैं जो फरवरी के बाद शुरू होंगे या फरवरी से शुरू होंगे, उसके बाद अगला जो सेशन होगा यानी कि जून जुलाई जब भी एग्ज़ाम होंगे, उसके बाद ये PRACTICAL फिर से दोबारा होंगे। आप अपने स्टडी सेंटर के अगर लगातार कांटेक्ट में रहेंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे कि ऑलमोस्ट हर दूसरे या तीसरे महीने में प्रैक्टिकल्स होते रहते हैं। कई बार ऐसा होता है कि ऑनलाइन वेबसाइट के जरिए भी वो जानकारी अवेलेबल नहीं हो पाती, लेकिन स्टडी सेंटर के अगर आप कांटेक्ट है, स्टडी सेंटर में जो PRACTICAL करवाने वाले टीचर हैं उनसे अगर आपका कांटेक्ट है, तो जब भी नई डेट्स जब भी अवेलेबल होंगी तो उसमें आपका नाम जो है वो आ जाता है। फिर चाहे रजिस्टर करना हो या वहीं पर ही जाकर PRACTICAL के लिए आपको बैठना हो, तो इस तरीके से आप PRACTICAL कर सकते हैं। अगर इस बार नहीं भी दे पाए PRACTICAL तो हर सेशन में PRACTICAL होते रहते हैं, IGNOU में लगातार PRACTICAL होते रहते हैं। फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट है उनके ज़्यादा चांसेस होते हैं कि उनको PRACTICAL देने का मौका मिलेगा। और PRACTICAL कैसे होंगे, आपके रीजनल सेंटर की वेबसाइट्स को लगातार फॉलो कीजिए, रीजनल सेंटर के जो फेसबुक अकाउंट है उसको लगातार फॉलो कीजिए, फेसबुक पेज अगर कोई है उसको फॉलो कीजिए, ट्विटर अकाउंट को फॉलो कीजिए, अपने स्टडी सेंटर को लगातार फॉलो कीजिए। PRACTICAL ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी मोड में हो सकते हैं, तो आपको दोनों के लिए ही तैयार रहना है। वो PRACTICAL आपके ऑनलाइन गूगल मीट के जरिए या जूम मीटिंग के जरिए भी हो सकते हैं। अगर ऐसा है तो रीजनल सेंटर में उसका आपको पहले से ही लिंक अवेलेबल कर दिया जाएगा। अगर PRACTICAL आपके ऑफलाइन है तो आपको वहाँ पर जाना पड़ेगा। तो ये बात आपको ध्यान में रखने वाली है। बीएससी के जो स्टूडेंट हैं उनके जो PRACTICAL होते हैं, इस बार पहले क्या होता था कि 14 डेज उनको लगातार PRACTICAL लैब में जाना पड़ता था, वहाँ पर PRACTICAL होते थे और सात दिन में जाना पड़ता था, जो भी उनका जिस तरीके से क्रेडिट होते थे उस तरीके से सेवन डेज या फोर्टीन डेज का उनका PRACTICAL होता था। लेकिन अब क्या है, अब उनका भी PRACTICAL जो है वो एक तरह से एग्जाम, वन डे एग्जाम कर दिया, यानी कि एक दिन जो होगा वो एमसीक्यू बेस्ड पेपर दे देंगे और उसके बाद फिर उस PRACTICAL में उनको पास कर दिया जाता है। PRACTICAL का जो बुक्स होती है उनको ज़रूर पढ़ें PRACTICAL का एग्जाम देने जाने से पहले। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो।